ये देखिए, यहाँ पर मैंने अठारह फंदे लिए हैं, बारह फंदे छः के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार छः छः फंदे लिए हैं तो बारह फंदे प्लस चार फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए तो सोलह फंदे, दो फंदे स्टिच के लिए तो अठारह फंदे बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप छः छः के मल्टीपल से फंदे लेंगे प्लस छः फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहली रो है, सीधी साइड है। एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, ये छः फंदों का pattern है, दो, चार, छः। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। एस्टिच सीधा बुनेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है, दूसरी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, एस्टिच स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे उल्टे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, फिर से pattern को रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे उल्टे, एक, दो। लास्ट में चार फंदे बचेंगे, सॉरी पांच फंदे बचेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। एस स्टिच उल्टा बुन लेंगे। तीसरी रो है, सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। एज सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है, चौथी row wrong side. As slip करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो बार धागा रैप करके, एक, दो, एक एक, दो दो। ये देखिए, यहाँ पर मैंने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे बुने, दो बार धागा रैप करके। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो बार धागा रैप करके, एक, दो, एक एक, दो दो। लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। एस स्टिच उल्टा बुनेंगे। पांचवी रो है, सीधी साइड है, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे दो फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार फंदे उल्टे बुने, दो फंदे स्लिप किए। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे तो देखिए फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे दो फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो। लास्ट में पांच फंदे बचेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। एज it सीधा बुनेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है, छठी row wrong side, as it slip करेंगे, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे दो फंदे स्लिप करेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार फंदे सीधे बुने, दो फंदे स्लिप किए। फिर से pattern को रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा आगे दो फंदे स्लिप करेंगे, धागा पीछे। लास्ट में पांच फंदे हैं, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, एज स्टिच उल्टा बुन लेंगे। सातवीं रो है, सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग में एक फंदा उल्टा बुनेंगे। यहाँ से रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से दूसरा फंदा आगे लाएंगे, बैक लूप से पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा बैक लूप से आगे लाएंगे, पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए हमारा एक pattern कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए, एक सीधा बुना, एक उल्टा बुना, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके, एक उल्टा बुना, एक सीधा बुना। फिर से इस pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे लाएंगे और पहला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा आगे लाएंगे और पहला फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दो pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में चार फंदे बचेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, एज सीधा बुन लेंगे। सातवीं रॉ कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, एज स्लिप करेंगे, रिपीट pattern. स्टार्टिंग में एक फंदा सीधा, रिपीट pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे सीधे बुने, एक उल्टा, दो सीधे, एक उल्टा। फिर से pattern को रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। लास्ट में चार फंदे हैं, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, एज स्टिच उल्टा बुनेंगे। तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा pattern भी कंप्लीट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है। तो फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी one two eight row repeat करते जाएंगे और ये pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ जैकेट में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए pattern के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।